ताकतवर के सामने झुक जाना और कमज़ोर से लड़ना यह राष्ट्रवाद नहीं, यह कट्टरता है। राहुल गांधी ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके मंत्री और सावरकर, उन तीनों पर आज अपने चिरपरिचित अंदाज के अंदर और साथ ही साथ अडानी के ऊपर खूब निशाना साधा। दरअसल एक इंटरव्यू के अंदर मोदी सरकार की कैबिनेट के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा था, चीन हमसे बड़ी इकोनॉमी है, बड़ी अर्थव्यवस्था है, भारत उससे छोटी अर्थव्यवस्था है और इसीलिए हम उनसे आगे बढ़कर के नहीं लड़ना चाहेंगे। यह विदेश मंत्री एस जयशंकर का बयान था। हूबहू वो बयान मैं आपको सुनवा भी दूँगा। और उसी बयान को लेकर के आज राहुल गांधी ने कांग्रेस के अधिवेशन में जब वो बोल रहे थे तो जम करके निशाना साधा और कहा कि जब अंग्रेज़ हम पर राज कर रहे थे, जब देश गुलाम था, तो क्या भारत की अर्थव्यवस्था अंग्रेज़ों की अर्थव्यवस्था से बड़ी थी और इसीलिए हमने अंग्रेज़ों को खदेड़ करके भगा दिया? कि कैसी बात कर रहे हो आप कि कोई हमसे ताकतवर है, कोई हमसे बड़ा है तो हम उससे लड़ेंगे नहीं क्या? इस तरह से राहुल गांधी ने शायद पहले शायद पहले किसी मंत्री का, मोदी सरकार के किसी वक्तव्य का इस तरह से पलटवार शायद कभी किया होगा। ज़बरदस्त आक्रामक होकर के राहुल गांधी ने पलटवार किया है। मैं आपको दिखाता हूँ क्या कुछ राहुल ने कहा है। कांग्रेस ने ट्वीट भी किया है। मोदी सरकार के एक मंत्री ने कहा कि चीन की अर्थव्यवस्था हिंदुस्तान से बड़ी है, हम कैसे उनसे लड़ सकते हैं? जब अंग्रेज़ हम पर राज कर रहे थे तो उनकी अर्थव्यवस्था और हमारी अर्थव्यवस्था क्या थी? हम हमारी अर्थव्यवस्था से छोटी थी। इसका मतलब यह है कि जो शक्तिशाली है उसके सामने अपना सर झुका दो। राहुल ने कहा कि यह सावरकर की विचारधारा है, यह राष्ट्रवाद नहीं है। आप एक बार जरा सुनिए राहुल गांधी किस तरह से विदेश मंत्री एस जयशंकर पर निशाना साध रहे हैं।
कुछ दिन पहले इंटरव्यू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं? चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं? जब अंग्रेज़ हम पर राज करते थे, क्या उनकी इकोनॉमी हमारी इकोनॉमी से छोटी थी? लड़ाई, इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत, जो आपसे कमज़ोर है उसी से लड़ो। इसको कायरता कहा जाता है। सावरकर की विचारधारा, सावरकर की विचारधारा, अगर जो आपके सामने आपसे तगड़ा है, मज़बूत है, तो उसके सामने अपना सिर झुका दो, मत्था टेक दो। हिंदुस्तान हिंदुस्तान के मंत्री कह रहे हैं, हिंदुस्तान का मंत्री चाइना से कह रहा है कि आपकी इकोनॉमी हमसे बड़ी है तो हम आपके सामने खड़े नहीं हो सकते हैं। इसको क्या नेशनलिज्म कहते हैं? इसको देशभक्ति कहते हैं क्या? ये कौन सी देशभक्ति है? ये कौन सी देशभक्ति है? जो आपसे कमज़ोर है उसको आप मारो और जो आपसे मज़बूत है उसके सामने आप झुक जाओ।
राहुल के आज के भाषण की सबसे बड़ी खबर रही, सबसे बड़ी हेडलाइन बनी है।
जिस तरह से उन्होंने मोदी सरकार के ऊपर अटैक किया है कि यह आपका राष्ट्रवाद नहीं हो सकता है, यह कायरता है सीधे सीधे। आप कमजोर से लड़ने की बात करेंगे क्या और शक्तिशाली के सामने सरेंडर कर देंगे? और इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चीन का नाम नहीं लेते हैं। इस तरह के आरोप लगातार राहुल गांधी पिछले कई साल से लगाते रहे हैं। लेकिन जिस अंदाज में आज राहुल बोले, हर कोई सुनता रह गया, देखता रह गया कि राहुल आज किस तरह से, किस अंदाज के अंदर मोदी सरकार के ऊपर आक्रामक हो रहे हैं। देखिए, नवभारत टाइम ने छापा है, शक्तिशाली के सामने झुक जाना और कमजोर से लड़ना कायरता है, विदेश मंत्री के चीन पर दिए हुए बयान पर राहुल का पलटवार। अब मैं आपको बताता हूं विदेश मंत्री ने कहा क्या था। देखिए, जनसत्ता का बयान है। जयशंकर समाचार एजेंसी एएनआई से बात कर रहे थे। इस दौरान उनसे सवाल किया गया कि विपक्ष आरोप लगाता है कि भारत सरकार चीन के मामले में डिफेंसिव रहती है और चीन को, चीन के कुछ करने पर भी कदम उठाती है। इसके जवाब में विदेश मंत्री ने कहा कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमें यह समझना होगा कि हम, हमसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, कि वे हमसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। यहां पर यह स्वीकार करके कि चीन भारत से बड़ी अर्थव्यवस्था है, इसका मतलब यह है कि हमें ऐसे क्या करना चाहिए, एक छोटी इकोनॉमी होते हुए क्या हमें आगे बढ़कर के बड़ी इकोनॉमी से लड़ाई लड़ लें। आगे इसमें उन्होंने कहा कि यहां सवाल रिएक्टिव होने का, होने के बाद में यानी कदम उठाने का नहीं है, यह सवाल कॉमन सेंस का है। तो कॉमन सेंस समझा रहे थे और आज कॉमन सेंस कितनी भारी पड़ी होगी। और शायद विदेश मंत्री जयशंकर को लगा होगा कि यह बयान उनका गलत था या सही था, लेकिन चलिए आया गया हो गया, अब इस पर कौन बात करेगा, क्योंकि चार पांच रोज पहले का बयान है। लेकिन राहुल ने इस बयान को फिर से, फिर से घुमा करके राहुल ने बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है। इसके बाद में राहुल ने सीधा अटैक बोला अडानी के ऊपर, और न केवल अटैक बोला, उन्होंने एक फोटो भी ट्वीट किया है। ये आप देखिए, राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए अपने खुद के ट्विटर हैंडल से मोडानी, मोदी और अडानी से मिलाकर के बनाया मोडानी। मोडानी की सच्चाई आन निकलने तक नहीं रुकेंगे, देश विरोधी ताकतों से जम करके लड़ेंगे। और उन्होंने एक मिनट का वीडियो अपना ट्वीट किया है जिसमें बता रहे हैं कि कैसे देश की संसद में वो बोल रहे थे, लेकिन देश की संसद में बोलते वक्त उनके कैसे शब्दों को हटा दिया गया। देखिए जरा।
पार्लियामेंट हाउस में अदानी जी पे मैंने आक्रमण किया। मैंने कहा कि अदानी जी 609 नंबर से दूसरे नंबर तक कैसे पहुंचे? तो मैंने सिर्फ एक सवाल पूछा, नरेंद्र मोदी जी आपका अदानी जी से रिश्ता क्या है? कहते हैं जो अदानी जी पे आक्रमण करता है वो देशद्रोही है। मतलब अदानी जी देश के सबसे बड़े देशभक्त बन गए। हम पूछेंगे, एक बार नहीं हजारों बार पूछेंगे, रुकेंगे नहीं। जब तक अदानी जी की सच्चाई नहीं निकलेगी तब तक हम नहीं रुकेंगे। नरेंद्र मोदी जी कह सकते थे कोई रिश्ता नहीं, मगर रिश्ता है। भाइयों और बहनों, अदानी जी और मोदी जी एक हैं और देश का पूरा का पूरा धन एक व्यक्ति के हाथ में जा रहा है।
याद रखिए, आजादी की लड़ाई भी ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हुई थी। उस कंपनी ने भी हिंदुस्तान का सारा धन सारा का सारा उठा लिया था। इतिहास रिपीट हो रहा है, ये देश के खिलाफ काम हो रहा है और अगर देश के खिलाफ काम होगा तो कांग्रेस पार्टी खड़ी हो जाएगी, लड़ जाएगी।
दरअसल राहुल मोदी सरकार और मोदी सरकार के मंत्री और उनके तमाम नेताओं के बयानों को लेकर के अब खुले में खुला आर पार के मूड में है और इसीलिए राहुल गांधी कह रहे हैं कि अडानी को लेकर के वो नहीं रुकने वाले हैं। और मैसेज यहां पर एक और भी साफ है, आप ये जरा स्क्रीनशॉट आप देखिए, ये स्क्रीनशॉट जो है सात फरवरी को राहुल गांधी ने ट्वीट किया था और अपने इस ट्वीट को राहुल गांधी ने अभी तक पिन करके रखा हुआ है। जो बात उन्होंने देश की संसद में कही थी वो भाषण है ये, और उसमें राहुल गांधी लिखते हैं कि प्रधानमंत्री के जादू ने 2014 में 609वें रैंक से 609वें रैंक वाले अडानी को दुनिया का दूसरा सबसे अमीर व्यक्ति बना दिया। राजनीति और व्यापार के ऐसे रिश्ते से वे मित्र का बिजनेस कैसे बढ़ाएं, इसमें मोदी जी को गोल्ड मेडल मिलना चाहिए। और इसको अभी तक जो है वो पिन करके रखा हुआ है। ये यूट्यूब चैनल का लिंक है राहुल गांधी के चैनल का। और दरअसल इसके मायने इसलिए भी हैं क्योंकि मोदी सरकार ने देश की संसद से शिकायत करते हुए कुछ उनके भाषण के जो अंश थे जिसमें मोदी और अडानी का नाम एक साथ था उसको हटवा दिया। तो क्या वाकई 2014 24 के चुनाव से पहले अडानी को लेकर के और चीन को लेकर के जिस तरह से राहुल गांधी लगातार बीते कई सालों से बोलते रहे हैं उसको एक नई धार दे रहे हैं और वाकई नरेंद्र मोदी के सामने कुछ ऐसी चुनौती पेश करने वाले हैं 2024 के 2024 के चुनाव आते आते कि कोई जवाब मोदी सरकार के पास में उसका नहीं होगा। क्योंकि जिस अंदाज में राहुल गांधी अपने आप को शार्प करके एक के बाद एक दोबारा से नए सिरे से हमले बोल रहे हैं, तो यकीनी तौर पर मोदी के लिए और उनकी सरकार के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी हो रही है। बहरहाल आप क्या समझते हैं राहुल गांधी ने जिस तरह से आज अडानी को लेकर के और उनके मंत्री को और उनके मंत्री के बयान को चीन का जो चीन के ऊपर जो बयान दिया उसको लेकर के जो घेरा है, इस पर आप क्या समझते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह तमाम खबरों के लिए online news india का सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए ताकि जैसी कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।